हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि सब बहुत बढ़िया होंगे। First of all thank you so much कि आपने हमारा लास्ट वाला वीडियो काफ़ी पसंद किया, काफ़ी लोगों ने उसको शेयर किया, लाइक किया और चैनल को सब्सक्राइब भी किया। तो और बहुत से लोगों को मुझे ईमेल्स भी आए कि भाई कौन कौन से और वीडियोस लोगों को चाहिए। काफ़ी सारे अच्छे अच्छे टॉपिक लोगों ने सजेस्ट किए हुए हैं। तो उसी में से आज मैंने एक टॉपिक चूज़ किया है कि भाई how to install IIS on Windows platform. Okay, या फिर विंडोज़ की कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम पे IIS कैसे इंस्टॉल किया जाता है। IIS ये एक वेब सर्वर है जो कि माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने बनाया हुआ है। आप लोगों में से कई सारे लोगों को अपने एकेडमिक्स के टाइम जब अपन प्रोजेक्ट सबमिट करते हैं अपने कॉलेज में, तो आपको बोला गया होगा कि भाई ये प्रोजेक्ट जो है ये एक से ज़्यादा सिस्टम में हमको रन करके चाहिए। अब ऐसे सिचुएशन में ऐसा कौन सा सर्वर है जो इसमें ऐसी फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, तो वो है माइक्रोसॉफ्ट का IIS server. अगर आपका प्रोजेक्ट .NET में है तो उस सर्वर की मदद से आप एक सिस्टम से ज़्यादा सिस्टम में आपका प्रोजेक्ट एक्सेस कर सकते हो। तो आज का टॉपिक यही है, how to install IIS server on Windows platform. तो आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए अपन जल्दी से स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम अमित और आप देख रहे हैं litsbros tutorials.
दोस्तों IIS server install करने के लिए काफ़ी इजी स्टेप है। सबसे पहले आपको कंट्रोल पैनल में जाना पड़ेगा। कंट्रोल पैनल देखिए, मैं आपको ये पे स्टार्ट पे टाइप करता हूँ कंट्रोल पैनल, ये आया कंट्रोल पैनल और आप जस्ट मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करते से देखो कंट्रोल पैनल ओपन हो गया है। आपको अभी प्रोग्राम्स के अंदर जाना है। प्रोग्राम्स, मैं यहाँ पे प्रोग्राम्स पे क्लिक किया। प्रोग्राम्स के अंदर एक ऑप्शन है टर्न विंडोज फीचर ऑन और ऑफ। ओके, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। देखो मैं आपको जूम करके बताता हूँ। ये यहाँ पे कुछ इस तरह से एक ऑप्शन है टर्न विंडोज फीचर ऑन और ऑफ, बस यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके लिए एक डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। देखिए कुछ इस तरह से ये डायलॉग बॉक्स थोड़ा टाइम लेगा, उसके बाद में कुछ ऑप्शंस लोड हो गए। अब आप देख पा रहे हो कि ऑप्शन के अंदर यहाँ पे एक ऑप्शन है इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्विस। दोस्तों यही अपना IIS server है। आपको इसको इंस्टॉल करने के लिए देखो यहाँ पे बस टिक कर देना है। इस चेकबॉक्स को आपने बस टिक कर दिया, लेकिन ये इतना से नहीं होगा, इसके आगे भी कुछ स्टेप्स है। आगे जो एक प्लस का सिंबल है उसको आपने क्लिक करना है, मतलब आपको एक्सपांड करना पड़ेगा। आपने बस उसको क्लिक किया, क्लिक करने के बाद आपको तीन ऑप्शन और आए हुए, इन सभी ऑप्शन को आपको टिक करते जाना है। तो देखो मैं आपको टिक करता हूँ, ये टिक किया, उसके बाद में ये, चलो उस नीचे भी और एक ऑप्शन है, क्लिक किया, इसको भी सिलेक्ट किया। चलो ऐसे ही आपको जितने भी एक्सपांड होते हैं ऑप्शन, इन सभी ऑप्शन को टिक करना है ताकि IIS server एकदम इजी और अच्छे वे से इंस्टॉल हो जाए।
क्योंकि इसमें से एक भी ऑप्शन अगर मिस होता है तो आपका IIS server properly install नहीं होगा और आपका एप्लीकेशन रन नहीं होगा। ठीक है, तो देखो ये अपना कॉमन फीचर्स जो ऑलरेडी टिक है उनको टिक को नहीं निकालना है, जो टिक नहीं है बस उनको ही बस सिलेक्ट करना है अपने को। और ये लास्ट के दो ऑप्शन बाकी है, इसको टिक किया। और ये सिक्योरिटी वाला एक ऑप्शन है, उसके अंदर भी सभी ऑप्शन अपन टिक करते हैं। कोई भी ऑप्शन आपको अनटिक नहीं छोड़ना है, हर ऑप्शन को आपको टिक करते जाना है। इतना बोलने के बाद बस आपको ओके बटन पे क्लिक कर देना है। ओके बटन पे क्लिक करते से सिस्टम थोड़ा टाइम लेगी ताकि आपके IIS के कंपोनेंट सिस्टम के अंदर इंस्टॉल हो जाए, आपका IIS manager काफी अच्छे से वर्क करे, इसलिए। ओके फ्रेंड्स, तो अपना IIS server जो है प्रॉपरली इंस्टॉल हो गया। कुछ इस तरह से मैसेज आएगा, Windows completed the request changes. बस अब विंडो को क्लोज कर देना है। मैं इसको मिनिमाइज कर लेता हूँ। चलो अब आते हैं अपने मेन स्क्रीन पे। अब चेक करते हैं कि IIS proper install हुआ है कि नहीं हुआ है। तो आपको सर्च में जाके बस टाइप करना IIS। देखो आपको IIS type करने के बाद कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा, इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्विस मैनेजर, बस इसको क्लिक कर देना है। अगर ये विंडो प्रॉपरली ओपन हो गई, इसका मतलब IIS एकदम प्रॉपरली इंस्टॉल हो गया है। अभी ये थोड़ा टाइम लेगा और कुछ इस तरह से विंडो आपके सामने आएगी। देखिए आप देख सकते हैं इसके अंदर काफी अलग अलग विंडोज, काफी अलग अलग ऑप्शंस आए हुए हैं। ठीक, चलो ये देखिए कुछ इस तरह से, ये है अपना IIS server. Thank you.
दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल वाले आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आपको न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you so much.